चलिए आज बनाते हैं pista katli. जी हाँ, देखने में जितने अच्छे लग रहे हैं ना, यकीन मानिए खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब हैं। बिना चाशनी के झंझट के इस recipe को बनाने वाले हैं। तो आइए बनाते हैं इसे। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए मावा यानी कि खोआ। ये मेरे पास आधा किलो यानी कि 500 ग्राम खोआ है और इसमें से मैं इस्तेमाल कर रही हूँ 300 ग्राम खोआ। तो इस recipe को बनाने के लिए मैं 300 ग्राम खोआ का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे एक कद्दूकस से ना अच्छे से कद्दूकस कर लें या हाथ से आप मसल लें। pista katli बनाने के लिए हमें चाहिए पिस्ता। तो जो बिना छिलके वाला खड़ा पिस्ता होता है ना, उसका इस्तेमाल मैं कर रही हूँ। ये है 100 ग्राम। इसको क्या करना है, एक ग्राइंडर में डालकर इसका आप पाउडर कर लें। बस देखिए मैंने इसको अच्छे से पाउडर कर लिया है। चलिए अब इसे एक साइड रख देते हैं। अब एक पैन गरम करें और उसमें डाल दें एक से दो चम्मच देसी घी। देसी घी डालकर ना पैन में अच्छे से फैला लें। अब इसमें खोआ डालकर गैस का फ्लेम जो है मीडियम पर करें और चार से पाँच मिनट के लिए इसे हम भून लेंगे। उससे ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, बस चार से पाँच मिनट ना लगातार चलाते हुए इसे भून लें। अब गैस का फ्लेम एकदम धीमा कर दें और जो पिस्ता हमने पाउडर करके रखा था ना, उसे इसमें डाल दें। इसी के साथ इसमें थोड़ा सा फूड कलर मैं डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल दें, नहीं तो इसके बिना भी ये recipe आप बना सकते हैं। बस देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा इसका कलर। अब गैस का फ्लेम जो है बंद कर दें और इसे लगातार चलाते हुए ना अच्छे से ठंडा कर लें। जब ये ठंडा हो जाए तब इसमें डाल दें एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर और चीनी का बूरा। चीनी का बूरा जो होता है ना, पके हुए चीनी का पाउडर होता है, उसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए गैस का फ्लेम अभी बंद है। ये जो मिक्सचर है ना, बस मामूली सा गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा गर्म रहेगा ना तो ये जो चीनी हमने डाला है वो पानी छोड़ देगा, इसलिए इसे अच्छे से ठंडा कर लें। उसके बाद इसमें चीनी का बूरा डाल दें। बस अच्छे से इसे मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसे मैंने बटर पेपर पर निकाल लिया है और दो तीन मिनट या चार मिनट के लिए ना इसे हम इस तरीके से फोल्ड करते हुए अच्छे से दबा लेंगे। इससे क्या है, जो कतली बनेगी ना वो सॉफ्ट बनेगी। बटर पेपर पर मैंने पहले से ही बट थोड़ा सा घी लगा लिया था।
देखिए, मान लीजिए कि पिस्ता का ये कतली बनाते समय थोड़ा आपका मिक्सचर जो है ढीला हो जाए या थोड़ा हाथ में चिपकने लगे, तो आप उस समय ये कर सकते हैं कि एक से दो चम्मच मिल्क पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि ये जो मिक्सचर है थोड़ा टाइट हो जाए। वैसे जिस तरीके से मैंने बताया है उस तरीके से बनाएंगे तो ये एकदम परफेक्ट बनेगा। लेकिन कई बार होता है हम थोड़ा गर्म में अगर चीनी डाल दिए तो वो थोड़ा पानी छोड़ देता है, तो उस कंडीशन में आप थोड़ा सा मिल्क पाउडर या थोड़ा खोआ बचा हो तो उसे आप भून कर ठंडा करके डाल सकते हैं। बस जितना कतली मोटा होता है ना, बस उतना ही इसे हमने बेल लेना है। बेलने के बाद ना इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा दें। ऑप्शनल है, लगा देंगे तो अच्छा लगेगा, नहीं तो इसके बिना भी ये recipe आप बना सकते हैं। बस जिस तरीके का kaju katli होता है ना, बस उसी डिज़ाइन में इसे काट लेंगे। इस तरीके से मैंने स्केल की सहायता ली है ताकि इसको हम एक साइज़ का काट सकें, ऐसा लगे कि आपने इसे मार्केट से ख़रीद कर लाया है। बस इस तरीके से काटना है। काटते समय ना पहली बार तो कंफ्यूजन होती है कि स्केल को किधर रखें, लेकिन एक बार काटने के बाद बहुत ही अच्छे से आप सारा काट सकते हैं। बस मैंने इस तरीके से सारा काट कर तैयार कर लिया है। सच मानिए ये जितना अच्छा लग रहा है ना देखने में, उतना ही लाजवाब ये बनकर तैयार हुआ है। तो इस recipe को आप बनाइएगा ज़रूर और उसके बाद फीडबैक देकर बताइएगा भी ज़रूर कि आपको ये recipe कैसी लगी। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार recipes के साथ। और इसे आप बनाकर हफ्ते दिन तक ना स्टोर करके रख सकते हैं। फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। फ्रिज में रखेंगे तो लंबा चलेगा, अगर फ्रिज के बाहर रखते हैं तो कम से कम पाँच से छः दिन तो आप आराम से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे भी दीपावली आ रही है तो इसे बना कर आप रख लें और जब मन करे आप इसे एंजॉय करें। तो उम्मीद करती हूँ ये pista katli की recipe आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं ना तो प्लीज़ subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार recipes के साथ। Thank you.